हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे डोराकेक। इसे आप पैन केक भी कह सकते हैं। इसमें मैं egg का इस्तेमाल नहीं करूँगी, बिना egg के बनाएँगे। सुपर soft pancake बहुत अच्छे लगते हैं, बच्चों का तो बहुत ही फेवरेट होता है। बस पाँच मिनट में ही बन जाता है और बनाना भी बहुत इजी होता है। आज मैं इसे मैदे से बना रही हूँ, पर आप चाहें तो इसे व्हीट फ्लोर से भी बना सकते हैं। आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। एक बाउल लेते हैं और इसमें एक कप मैदा डालेंगे। मैदे को अच्छी तरह से छान लिया है। आधा कप पिसी हुई चीनी, ये बेकिंग पाउडर है, इसे वन फोर्थ स्पून लिया है मैंने, वन पिंच नमक और ये एक बड़ा चम्मच इसमें शहद डालेंगे। शहद डालने से इसका रंग बहुत अच्छा आता है। अब ये एक चम्मच इसमें मिल्क पाउडर डाल देते हैं। Half tea spoon vanilla essence डाल के अच्छी तरह से मिक्स करके इसे मैं दूध से बैटर बनाऊंगी। थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएंगे और इसे घोलते जाएंगे। ध्यान रहे इसमें लम्स ना पड़े। पहले हमने आधा कप दूध लिया है, ये पूरा पड़ गया है। आधा कप और लेते हैं। पूरा एक कप दूध पड़ गया है इसमें। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ना ही बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। जैसे पकौड़े का घोल बनाते हैं ठीक उसी तरह से। दस मिनट के लिए इसे ढक के रख देते हैं। दस मिनट हो गए हैं। एक पैन गैस पे चढ़ाते हैं। इसमें हल्की सी घी लगा देते हैं और बैटर को भी अच्छी तरह से फेंट लेते हैं। उसके बाद किसी एक कप का साइज़ ले लेंगे। इसी कप से ही हम पैनकेक बनाएंगे। एक कप इसमें डालते हैं। गैस बिल्कुल स्लो रहेगी। हाँ, इसे हाथ से नहीं फैलाना है, ये अपने आप ही अपनी शेप ले लेगा। ढक देते हैं। दो मिनट बाद ही देखिए इसमें जाली पड़ गई है। बेकिंग पाउडर ने अपना इफ़ेक्ट दिखा दिया है। अब किसी पलटे से साइड से करते हुए इसे पलट देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। दूसरी तरफ से भी इसे सेक लेते हैं। थोड़ा सा ढक देंगे एक मिनट के लिए। इधर से भी देख लेते हैं। इधर से भी बहुत अच्छा सिक गया है। डोराकेक ये वाला रेडी हो गया है। इसी तरह से मैं सारे डोराकेक बना लूँगी। फिर से इसी पैन में दूसरा डालते हैं। अब हमें चिकनाई लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। एक ही कप से हम मेज़रमेंट करेंगे तो सारे डोराकेक एक ही शेप के तैयार होंगे, एक ही साइज़ में।
उसी तरह से ये वाला भी बनाएँगे। नीचे से सिक जाए तो इसे पलट देंगे, फिर से ढकेंगे, फिर खोल के देखेंगे। नीचे से भी इसको पलट के देखते हैं, ये सिक गया है। प्लेट में रख लेंगे। एक बार आपको दोनों तरफ़ से पलट कर दिखाती हूँ ये कैसे लग रहे हैं। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है। इसी तरह से मैंने सारे डोराकेक बना के रख लिए हैं। एक कप में पाँच डोराकेक तैयार हुए हैं। इन्हें सर्व करने के लिए इसमें हम हनी डालकर भी बच्चों को दे सकते हैं या चॉकलेट सॉस। मेरे पास ये नटेला रखा हुआ है, मेरे बच्चों को ये बहुत पसंद है इसके संग, तो मैं नटेला लगा देती हूँ। एक पैनकेक उठाते हैं और इसमें इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेते हैं और दूसरे डोराकेक से इसे ढक देते हैं। अब हम इसके पीस कर देंगे, एक के दो कर देते हैं, तो सर्व करने में थोड़ा अच्छा लगता है। देखिए कितने अच्छे बने हैं, सुपर सॉफ्ट, बहुत ही बढ़िया स्पंजी और सॉफ्ट बने हैं। बस पाँच मिनट में बन गए और इसमें मैंने एग का यूज़ भी नहीं किया है। आप भी इसे ज़रूर बनाइए, बहुत टेस्टी बनते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं और थोड़ा सा डिफरेंट भी हो जाता है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.